बिहार के Muzaffarpur जिले से चौंका देने वाला मामला सामने आया है। मामला जिले के Muzaffarpur बाजार का है, जहां मुर्दा के जिंदा होने की अफवाह पर बाजार में भगदड़ मच गई। लोग डर के मारे इधर-उधर भागने लगे, वहीं स्थानीय लोग बुरी तरह डर गए। दरअसल ये मामला शनिवार यानी शहीद दिवस का है, जब Muzaffarpur निवासी अशोक भारती, जो पेशे से अधिवक्ता हैं, वो अपनी टीम के साथ मिलकर महात्मा गांधी की शहादत पर एक दिवसीय नाटक कर रहे थे। इसी कार्यक्रम के तहत महात्मा गांधी की हत्या के बाद उनकी शव यात्रा निकालने का नाटक किया जा रहा था। इस दौरान एक व्यक्ति महात्मा गांधी बनकर अर्थी पर लेटा हुआ था, जिसे एक गाड़ी पूरे जिले में घुमा रही थी। लेकिन नाटकीय शव यात्रा में उपस्थित लोग नाटक के बीच ही अपने अपने काम से कहीं चले गए, जिसके बाद वाहन चालक अकेले ही शव यात्रा के लिए जा रहा था। इसी बीच गांधी जी की भूमिका में मृत पड़े व्यक्ति का फोन बजने लगा और वो कॉल रिसीव करने के लिए हिलने लगा। यह देखते ही मुर्दा के जिंदा होने की अफवाह फैल गई और आसपास में भगदड़ मच गई, जिसके बाद शव वाहन के ड्राइवर ने वहां उपस्थित लोगों को समझाया कि ये नाटक हो रहा है, जिसके बाद लोगों की सांस में सांस आई। लेकिन अब इस पूरी घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। News desk.